जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Studyhelps डॉट इन के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे डीयू के ऑनलाइन फॉर्म के बारे में। तो इस सेक्शन में आपको दो चीज़ें मिलेंगी, पहले कुछ इन्फॉर्मेशंस मैं दूंगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप फॉर्म को कैसे फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने गूगल ओपन कर लिया है। यहाँ पे मैं लिखूँगा D U online form and यहाँ पे मैं इसे सर्च करूँगा। सर्च करने के बाद जो पहली वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट आएगी D U dot A C dot in, उस पर हम आ जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा पोर्टल एकदम बन चुका है। यूजी पीजी सभी तरह के यहाँ पे ऑप्शंस दे दिए गए हैं। तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन वाली बात मैं करता हूँ तो शुरुआत में यूजी से करूँगा। तो यहाँ पे मैंने यूजी वाला जो पोर्टल है उसे खोल दिया है, पीजी एडमिशन पोर्टल खोल दिया और साथ ही एमफिल और पीएचडी वाला पोर्टल भी यहाँ पे मैंने ओपन कर दिया है। और साथ ही अब आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ चांसलर ने अपील दिया, आप अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज़ वो हमारा काम नहीं है। और अब मैं आपको बता दूं कि ये जो है पोर्टल, ये पूरा यूजी का पोर्टल है, जहाँ से अभी मैं आपको फॉर्म भर के दिखाऊंगा। ये पोर्टल पूरा पीजी का पोर्टल है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा का पूरा कंटेंट यहाँ पे दिया हुआ है, अगर पीजी से संबंधित फॉर्म भरना है। और साथ ही इसके बाद पीएचडी का फॉर्म ये रहा, अगर आप पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हैं एमफिल में, तो यहाँ से आप एडमिशन ले सकते हैं। तो हम अब आ गए हैं अपने यूजी वाले सेक्शन पे, क्योंकि हमें यहीं पे फॉर्म फिल करना है। बाकी टैब्स मैं काट देता हूँ और अब यहाँ पे हम लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे फॉर्म के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं और रजिस्ट्रेशन ओपन कर दिए गए, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरली मेंशन्ड है। साथ ही स्टार्टिंग डेट जो है वो बीस जून से है और क्लोजिंग डेट चार जुलाई यहाँ पे मेंशन कर दी गई है शाम पाँच बजे तक। कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है, कि पोर्टल्स में जो भी चीज़ें हैं उसके बारे में हमें पता होना चाहिए। अब हम यहाँ पे और इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ यहाँ पे कोर्सेज और कॉलेजेस के बारे में कि कौन कौन से कोर्सेज हैं, कौन कौन से कॉलेजेस हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एडमिशन ट्वेंटी ट्वेंटी का मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ, तो साथ ही ये वही वाला पेज खुल गया और साथ ही यहाँ पे बुलेटिन आपको मिल जाएगा अंडर ग्रेजुएट एडमिशन का, ठीक है। तो हम मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि जब भी आप कोई भी फॉर्म फिलअप करें तो उसका प्रोस्पेक्टस या बुलेटिन ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि उससे आपको कई मदद मिल जाएगी, बहुत तरह की हेल्प पता चल जाएगी, साथ ही आपको नॉलेज मिल जाएगा कि आपको कैसे कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे मैंने आपके सामने इसे ओपन कर दिया, फुर्सत में इसे पढ़िएगा ज़रूर जब भी फॉर्म अप्लाई करें उससे पहले। तो यहाँ पे आपको फ़ीस से संबंधित जानकारियाँ मिल जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको फ़ीस दिखा देता हूँ। जो मेरिट बेस्ड है जनरल ओ बी सी उसकी फ़ीस टू फिफ्टी है, S C S T hundred है, ठीक है, ई सी ए स्पोर्ट्स सौ रुपये एंड साथ ही एडमिशन कैंसिलेशन फ़ीस हज़ार रुपये यहाँ पे आपको दिखाई गई है। साथ ही आप इसमें पूरी चीज़ें चेक कर लें, आपको यहाँ पे कोर्सेज़ के बारे में पता चल जाएगा अगर आपको नहीं पता तो। और मैं अब यहाँ पे काट देता हूँ सारे टैब्स को। अब हम चलते हैं रजिस्ट्रेशन की तरफ। तो जैसे कि मैं अपने पेज पर वापस आ गया हूँ, तो हम अभी रजिस्टर्ड नहीं है, तो पहले हम न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे इसका। तो हम अभी न्यू रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन पे जाते हैं, जैसे कि अभी मैंने क्लिक कर दिया इस पर। साथ ही ये पूरा का पूरा ऑप्शन खुल गया है न्यू रजिस्ट्रेशन का। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, नेम वगैरह आपको वही लिखना है जो क्लास ट्वेल्थ की बोर्ड मार्कशीट पे है, ठीक है। रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होना चाहिए और एक्टिव ईमेल आईडी होनी चाहिए और गूगल क्रोम का हमें लेटेस्ट वर्जन यूज़ करना चाहिए फॉर्म फिलअप करने के लिए। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे साथ ही, और जो मैंने आपको इन शॉर्ट बता दिया है। साथ में ही आपको याद रहे कि क्रोम का लेटेस्ट वर्जन, ठीक है, उसमें आप अप्लाई करेंगे तो फॉर्म ज़्यादा ईजिली भर जाएगा। तो register for admission to U G courses, अब मैं यहाँ पे नाम एंटर करूँगा, एप्लीकेंट का नाम जो कि क्लास ट्वेल्थ के मार्कशीट में है, तो E D I T Y A, और यहाँ पे मैंने नाम एंटर कर दिया है। और इसके बाद हम एंटर करेंगे ईमेल आईडी। तो फॉर्म बिल्कुल लाइव चल रहा है, भरते हुए मैं दिखा रहा हूँ आपको। अब यहाँ पे मैंने ईमेल आईडी एंटर कर दिया है एंड उसके बाद मैं यहाँ पे अब सारी डिटेल धीरे धीरे फिल कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पासवर्ड वगैरह सब डाल दिया है और मोबाइल नंबर वगैरह सब। अब मैं इसे यहाँ पे ईमेल आईडी डालने के बाद जब आप उसे ओके करेंगे तो इस तरह से आपके पास ओ टी पी आएगा एक मेल आईडी पे और आपके मोबाइल नंबर पे। तो ओ टी पी मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ। ओ टी पी एंटर करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कैशपा आपको डालना है, ठीक है। और यहाँ पे जैसे ही आप कैशपा डालेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा और फिर आपको लॉगिन करना होगा जहाँ पे रजिस्टर्ड साइन इन का ऑप्शन आ रहा था। तो अब यहाँ पे ओ टी पी सबमिट करेंगे तो कैशपा गलत हो गया, दोबारा डाल देता हूँ मैं, एक मिनट, ये फिर से शायद गलत हो जाएगा। यहाँ पे अब आ, सही हो चुका है, account verified successfully, please log in to start your process. तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और डालने के बाद ये इस तरह से कुछ लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। और लॉगिन होने के बाद आप यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं जो कि बेहद ज़रूरी हैं। फ़ोटोकॉपी होनी चाहिए सभी डॉक्यूमेंट की, सभी फ़ोटोकॉपी अटेस्टेड होनी चाहिए और स्कैंड होनी चाहिए, ठीक है। फ़ोटो साइज़ जो होना चाहिए वो दस से पचास के बी का होना चाहिए, सिग्नेचर भी आपका दस से पचास होना चाहिए। जो भी आप सेल्फ टेस्ट करेंगे अपनी मार्क्स सभी डॉक्यूमेंट्स को वो सौ से पाँच सौ के बी के बीच में होना चाहिए। P N G J P G format में अवेलेबल है, वो उस पर आप अपलोड कर सकते हैं। अगर आप S C S T category के हैं तो एस सी एस टी का सर्टिफिकेट चाहिए, अगर ओ बी सी कैटेगरी से हैं तो ओ बी सी का सर्टिफिकेट चाहिए, और ई डब्ल्यू एस भी है तो आपको ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट देना पड़ेगा जो कि इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक का होना चाहिए, उसके पहले का नहीं। साथ ही सेल्फ अटेस्टेड स्पोर्ट्स और ई सी ए का सर्टिफिकेट और बी ए ऑनर्स म्यूज़िक वगैरह का जो भी है उन्होंने लिंक अपलोड किया हुआ है यूट्यूब चैनल पे, और साथ ही सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। और किसी भी तरह का फॉल्स इन्फॉर्मेशन आप मत प्रोवाइड कराइएगा। तो यहाँ पे मैं टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद हम सबमिट पे क्लिक करेंगे तो फॉर्म मेरे सामने इस तरह से ओपन हो गया है, देख सकते हैं आप लोग। अब मैं इसमें अपनी डिटेल फिल करूँगा, तो हो सकता है मैं बीच में वीडियो को स्किप भी कर दूँ जस्ट because details matter करता है। तो इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाएगा। खैर उसके बाद यहाँ पे आप academic, entrance, sports, E C A uploads वगैरह करने पड़ेंगे आपको। तो सबसे हम पहले पर्सनल डिटेल्स फिल करते हैं। पर्सनल डिटेल्स फिल करने के लिए एक बार मैं चेक कर लेता हूँ क्या क्या चीज़ें मांगी गई हैं। और इस तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पर्सनल डिटेल्स जो है वो मैंने फिल कर दी है। फिल करने के बाद बेसिकली अब हम यहाँ पे जो भी है सारी डिटेल देख सकते हैं आप लोग, सब एंटर्ड हो चुका है। फैमिली डिटेल वगैरह यहाँ पे मेंशन कर दी गई है, what detail mention हो गया है, क्या कोटा वगैरह सब जो भी है वो मेंशन कर दिया गया है, एड्रेस मैंने मेंशन कर दिया है। और हमें कोटा में आप ध्यान रखें, अगर आपके पास हो तभी आप करिएगा, अदरवाइज़ आपको not applicable भी की सेलेक्ट करना है।
बैंक डिटेल आपको डालनी पड़ेगी, एड्रेस आपको डालना पड़ेगा। ये बेसिक डिटेल्स थी जो कि पर्सनल डिटेल्स में आपको भरना है। सबमिट करेंगे, इस तरह से आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगा जहाँ पे आप इसे एडिट कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं, चीज़ें अगर गलत हो गई तो उसे ठीक कर सकते हैं। अब मैंने नेक्स्ट कर दिया। अब मुझे इसमें अकेडमिक डिटेल डालनी है, तो अपने बोर्ड का आपको डिटेल डालना है, ठीक है। यहाँ पे आप टेंथ की डिटेल डालेंगे जैसे आप देख सकते हैं। उसके बाद एडिशनल डिटेल डालेंगे एंड then यहाँ पे आप पूछा गया कि इनमें से कोई भी लैंग्वेज अगर आपने स्टडी करी है तो उसे यस नो करना है आपको। तो अब यहाँ पे मैं वीडियो को पॉज करके डिटेल एंटर कर देता हूँ ज़रा, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि कैसे कैसे यहाँ पे चीज़ें मैंने मेंशन की है। तो अब यहाँ पे सबसे पहले मैंने देखिए मैंने डिटेल यहाँ पे एंटर कर दिया है, सभी वो सबमिट कर दिया है। फिलहाल मुझे अभी यहाँ पे डालना पड़ेगा ट्वेल्थ का डिटेल। अगर आप अपेयरिंग है, अभी सबसे ज़्यादा सवाल ट्वेल्थ वालों के लिए ही है क्योंकि उन्हें प्रॉब्लम आ रही है कि उनका रिजल्ट तो अभी आया नहीं है, तो बट फिलहाल आप भर सकते हैं उस कॉलम को ऐसे ही एम्प्टी छोड़ के। और यहाँ पर मैंने भर दिया, मैं आगे बढ़ गया हूँ। अब मेरे पास एंट्रेंस वाला एक ऑप्शन आएगा, देख सकते हैं आप लोग एंट्रेंस का। अब मैं यहाँ पे एंट्रेंस बेस पे जाना है तो आप यस करिए, नहीं जाना तो नो कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने नो कर दिया है, यस करेंगे तो डिटेल आ जाएगी, नो करेंगे तो आप आगे बढ़ जाएंगे। यहाँ से मैं इसे आगे बढ़ के आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, और यहाँ सबमिट मैं करूँगा तो फिर मैं फोर्थ स्टेप पे पहुँच जाऊँगा ई सी ए वाले पे। अगर मैं यस कर देता हूँ तो देखिए B Tech, B S C five year integrated program, B A honours, B A honours music, इन सब की फ़ीस अलग है एंड इन सब पे आपको एंट्रेंस देना पड़ सकता है। तो ये सारे वो कोर्सेज़ हैं जिसके लिए आपको एंट्रेंस अप्लाई करना पड़ेगा। और यहाँ पे एडिशनल में भी आप देख सकते हैं सभी तरह के कोर्सेज़ यहाँ पे अवेलेबल है। और एंट्रेंस टेस्ट का आपको यहाँ पे सेंटर चुनना होगा और उसके बाद सारी डिटेल। अब मैं यहाँ पे फ़िलहाल नो कर देता हूँ क्योंकि मुझे एंट्रेंस के लिए नहीं, मेरिट बेस के लिए अप्लाई करना है। अगर आपके पास स्पोर्ट्स हैं तो आप यस करिएगा, नहीं है तो नो कर दिया था मैंने पहले ही, तो वहाँ पर आपको वो अपलोड करना पड़ता है। अब यहाँ पे मुझे फ़ोटो, साइन और अपनी टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है बेसिकली, क्योंकि देखिए ट्वेल्थ का ऑप्शन नहीं आया अभी। तो सभी बच्चों को मैं बता दूँ जिनका ट्वेल्थ का ऑप्शन का प्रॉब्लम हो रहा था तो उन्हें अभी अपलोड नहीं करना, उस ऑप्शन को आप छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अभी सारी चीज़ें फाइल अपलोड कर दिया है मैंने, ठीक है। फाइल अपलोड करने के बाद आप साइज़ का ज़रूर ध्यान रखें और उसके बाद कुछ इस तरह से आपका प्रीव्यू आ जाएगा, under graduate admission twenty twenty one, यहाँ पे सारी डिटेल आ जाएगी। अगर आप इस सेशन को मॉडिफाई करना चाहें तो मॉडिफाई कर सकते हैं, किसी भी सेशन में अगर कोई भी प्रॉब्लम आया है तो आप उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आप एग्री पे करिए, सबमिट पे क्लिक करिए। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका फ़ीस का आ जाएगा, कितना फ़ीस आपको पे करना है। मैंने जनरल कैटेगरी डाला था इसलिए ढाई सौ रुपये, एस सी एस टी वालों को सौ रुपये देना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स वेरीफाई कर लीजिए, आपका नाम, माता का नाम, पिता का नाम, कैटेगरी सब सबमिट करिए और फिर पेमेंट गेटवे की तरफ चले जाइए। यहाँ पे मैं पेमेंट गेटवे पे क्लिक करता हूँ और पेमेंट गेटवे पे क्लिक करने के बाद मेरे सामने पूरा बैंक का आ जाएगा। यहाँ पे मुझे फ़ीस इसकी भरनी है, तो यहाँ से आप अपनी पेमेंट कर सकते हैं, दो ढाई सौ रुपये की, सौ रुपये की, जो भी है आपको। तो इस तरह से आपका पूरा का पूरा फॉर्म फिलअप हो जाएगा, आपकी रिसिप्ट यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। बाद में आप इसे मॉडिफाई कर सकते हैं, अपनी ट्वेल्थ की डिटेल एंटर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। और किसी भी तरह की अदर जानकारी के लिए अगर आपको हमसे कांटेक्ट करना है तो आप इस वेबसाइट पे आइए, Studyhelps डॉट इन, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने ड्यू का जो भी है मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ एक बार, Studyhelps dot in enter करूँगा तो साइट ओपन हो जाएगी। आप किसी भी तरह की अदर डिफरेंट चीज़ों के बारे में भी जानकारी चाहते हो तो आप यहाँ को मिल जाएगी। अगर आपको डी यू से संबंधित चाहिए तो यहाँ पे ऊपर मैंने डी यू यूनिवर्सिटी का एक कॉलम बनाया हुआ है, आप वहाँ पे क्लिक करके जान सकते हैं। बाकी यहाँ इस वेबसाइट पे आपको सभी तरह की अदर इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड हो जाएगी। अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ डी यू यूनिवर्सिटी का क्लिक करके यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको आर्टिकल मिल जाएगा कि फॉर्म फिलअप कैसे कर सकते हैं, एग्जाम फॉर्म कैसे फिलअप कर सकते हैं, सब कुछ। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ।